मैं हूँ वारणी और यह है मेरा डॉग और भाई तैसन हम दोनो ही च्राव्लर्स है मैंने खुद से वाधा किया है कि तैसन के साथ मैं पूरा इंडिया घूमूँगी अपने कार में हर जगे च्रावल करके हम अपनी कार में ही घूमते हैं, खाते हैं और सोते भी हैं Basically हम overlander हैं हम hotel नहीं लेते, हम car camping करते हैं आप हुमारे vlogs में देख सकते हैं कि एक solo female traveler अपने dog के साथ कैसे travel करती है और एक साथ वो कैसे मस्ती करते हैं हमारे साथ वो experience लेने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए अब बॉर्ण बहुत दिन हो गया है बदी कोई भी ओर ट्रिप करे वगेरा नहीं है, तो अब हम निकल रहे हैं जम्मु कभियर और मेरे गहर से अलमोस्ट सो आट सो किलमेटर का जो है वो डिस्टेंस है, सौरी एक मटी रूकना तो हम जाने वाले आप जम्मुकष्मीर ने पहले जाना है फिर कश्मीर जाना है और यहां से क्योंकि बहुत दूर है तो आज हम पहुचेंके पंठान को तक को कि ए ओ क्योंकि यह पार्ण प dolnat पंठान को तथकर जोड़े में पर फो जए यहां तो नेकल पांडे जाद जो मिनी गोवा है पठान कोट का अगर हम आज वहां पहुंचाते हैं पॉसिबिली पहुंची जाएंगे बट मैं एक जेनरल बात कह रही हूं कि दूर है डिस्टेंस और में को टैसन के हिसाब से भी चलना बड़ता है यह जो है हमारा सेट अप है ठीक है और पीछे भी हमने सम चुके हैं तो इस बेटर कि मैंना लंबा रास जल्दी कवर कर लूँ अ हुआ है है अगे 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 आए हुआ है हुआ है कि द्रूं और में घ्मिक। कि अभी थोड़ा सा डिस्टन्स कवर करना था अब पठान कोट यहां से साथ घंटे के रास्ता दिखा रहा है कि होगा अभी 450 किलो मेटर है इस बता हूं यहां टाइसन को लेखे आई हूं पता रही किसी का कंकार है यह है यहां यहां टाइसन अब पताने किस जानवात के पेश अरा मैंना यह तेड़ी तेड़ी आंखों से मोटा देखता रहेगा मुझे लेकित पॉटी नहीं करेगा इस खाना खार है इसको जो खाना है वो बरतन में दे रखाया और यह ना यह यह कवर से बचार कर वह वाटर पर जो नीचे बचाएव तो दिकत नहीं है और यह जो इसके अंतर लगाएवा है यह जो खाया रखाया है यह अंतर है यह अंतर है अब बचे हैं तू आइटी त्री गिलोमेटर और डिसंस दिकार रहा है कि फार्ज हट रगे कि अपरोक्स्ना पॉचने में इजो डिसंस दिखा रहा है इस दिखा रहा है पठांकोट तक का हमको इसके आगे मिनीगोगा पठांकोट जाने है तोड़ा सा आगे यह और इसे म ब्रेक्फस्स दंगते ख्या नहीं था साड़े बाइर बाइर बैस रहा है मैं सोची दिस्टंस कवर करनू पहले जितना हो सके अब भी तक हम गारी के साब से 233 किलामेटर चल चुके हैं Tyson oh Tyson किती नहीन आती है किốn नहीन दारी है तुमें हमको यह नहींन नद है Risky नी हो ठीए है हम तो इन खंटे के सोई में हैं तुम सब तू सोय ही जा रहा है तू गाड़ी ने शाला सकता तोड़ी सी तूम सब चला लगा कर थोडे थोड़ी described मिलेंगा तोरी छिच छिलाओ ऑघ्री चाला यार समर करो तुम तो कियाख किया न बात नहीं सुन्ते हो ना र्यक्त करते ओ कि sulphu मिनी ने कुछ नहीं करते हो सब्सक्राइब रंजीत सगरभ है उसके लेक है Grund अजलख बनी है अलग अलग जगे पर पुंशे तो अलग जागे इसो पर चार्ड ना सही में एक अगे अगे स्वार कुवन फेली पठानगों इमस्तेठी एिसके अब सब्सकेश अशाइब चार चारता है मैं बनाम रे मीचिश अगेゴ carbon कि अच्छानक आंधी चलने लग गई है अगर आपको दिख रहा है अब मुझे समझ नहीं आ रहा है कि मिनिगोवा पठानकोट अभी कम से कम 70 km दूर है तो मैं सोच जो पर पठानकोट पहुंचा हूँ फिर देखते हूं मुझे क्या करना है अंधेरे में कैम्पिंग नहीं करूंगी और मिनिगोवा पठानकोट में पता नहीं लाइट होंगी नहीं होंगी इसलिए मैं मैं सोच बाओ में एंटर कर रहे हैं पठानकोट पहुंचने के लिए और मुझे नहीं पता था कि पाहर दिया है मतब बहुत बड़े नहीं है पर है हालो हम ना पठानकोट के बस्टांड पे आ है कि मिनी गोवा पठानकोट तो पहुंच तो बहुत लेट पहुंचते ही सारे साथ से आठ बच जाते तो हम पठानकोट में पेट पार्कूं ले लिया तो कोई इसू नहीं होगा कि मतलब कि हम हमार साथ कोई दिक्कत वगेरा नहीं होगी कि मुझे हां से सकना पड़े उनको मैं कह चुक्यों मैंने सुबह तक रहना है अलावारा उस्ते बहुंके जा रहा है मतलब नहीं कोई हग लो सुसू कर लो बस वही एक इखलौता काम है हमने जो पार्किंग टिकित ल कि पचास रुपे मुझे जगे तो रहने के मिली गई और मतलब ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है कि अब मुझे मुझे कोई यहां से हटा सकता है वगरा है जब मैंने पैसे दे रखे हैं तो अब तो मैं ठाट सरूंगे मैं बना डर के अराम से चलो के सो सकती हूँ खाने क्ले मैं हैं और मैं खीरे खाके सो जाओंगी कश्मीर जाके जम हो जाके वहां का जो लोकल क्वीजीन है लोकल जो फूलोगा वह ज़रूर ट्राय करूंगी तो आप में से किसी को भी बदा है कि वहां का लोकल फूड क्या तो ज़रूर बताना प्लीज कि मुझे कम आइडिया है और कि मैं ऐसे ओनलाइन देख चुक्यों पर यूजरी कहते हैं नॉन्वेच डिशेज दिश होती है और मैं जो है नॉन्वेच नहीं खाती हूं तो मिरको वह चलेगा नी तो कोई वेच डिश हो तो जरूर बताना आप मुझे मैं फॉर शॉर ट्राय करूंगी आज ना अपनी पारी चली है 526 किलोमेटर मतब साड़े दस घंटे के अराओं बीच मैंने थोड़ा असका टैंक फुल करा लिया था मैं आपको जितने मेरा खर्चा होगा पूरी ट्रप का वो इस बार तो फॉर शॉर बताऊं कि मैं भी रिखना चाहते हूं कि कार कैंपिंग में अक्शल मे अगर फॉर बताऊं कि कितना खर्चा हुआ है वह गेरा और टोल वगेरा काउंट करके और मैंने कहीं अगर खाना काया है वह भी आपको बताऊंगी मेरा जो है मैंने सोच रखा है अज़ाद से जादा खाने में महनत नहीं करने वाली हूँ वैसे मैं लाह सब कुछ रखी मैंने सोच रखा है कि जादा महनत नहीं करूंगी घूमने आया हूं मैं खाना वनाने आया हूं मैं कऊकिंग नहीं दिखाना चाहते हूं एक बना कितना खालेगा तो फिर प्rist equally Economics जाता है वेस्ट नहीं भी जाएगा अगर एक वार तो बनाने वहां ढ़नानेमें तो मैं ट 50-60 रुपे के राजमा चावल आ जाते हैं खडी चावल आ जाते हैं मैं अल्रेडी पूरा सेट अप कर चुकी एक बार दिखावा देती हूं वैसे तो यह एक्षिली मैं क्या करते हूं पूरा समान कोशिच करते हूं यह सीट पर आजए उसका रीजिन यह है कि यह ड्राइवर रखावा है और एक बॉक्स रखावा है पिछली बार हमने ना कूलर भी रखावा था जो फ्रीजर सौट अव था इस बार हमने वह टा दिया है क्योंकि हम वैसे भी कश्मीर जा रहे है वहां ठंडा रहेगा और सेकंडली मैं यह नहीं चाहरी थी कि यह बहुत जादा स्पे इस ब्लॉग को मैं कल सुबें करूंगी मैं सेट अप कैसे करती हूं भार कांटे जोई मैं कवर लगाती हूं एक बाहर से एक बार आपको जिखा दूंगी पीछे लगाया नहीं है यह मैं लगाओंगी सोने से पहले क्योंकि पीछे से लगाओंगी डिक्की खोलके ना वह सुबे के बज रही है अभी साड़े पांच और हम बोट तो पहली गएते हैं बट निकल थोड़ा से लेट रहे हैं अंधरे में नहीं निकले हैं मियां से और टाइसन को थोड़ा गर्मी लगी रात लो तो मुझे सुबे के टाइम ना चार बजे कर रहा हूं उसको ले एसी जाना बड़ा काड़ीगा और यहां पर अच्छली जो गर्मी है ना वो जब गाजबाद जैसे ही है थोड़ा बहुत ही अंतर होगा जादा फर्क नहीं है तो उसको गर्मी लग दिती हो पुल टाइम कल उसका हाफ नहीं में निकलाया और मुझे लगता कि आज भी शाया थो यह ना मैं हमेशा रफ्लेक्टिक्स लगाते हूँ घर्मी कम लगते हैं मैं मैंने मस्केटो ने ले रखाए यह वह है इस वाले यह थो घ्टाइक से लगाया था इसले तो लागाने में बहुत बड़िक्कत हुए है क्यों यह नीची कर जाता है बहुत बार मान गाड़ी का यह वाला है, इसमें थोड़ी दिक्षा है, वा किसी और उसका है, क्रेटा का नहीं है, किसी और का है, बच मंगा लिया जो कि क्रेटा का मिलनी रहा था यह है पठान कोट का बस्ता है, कापी बड़ा है चो ऐसे कोई दिक्कत ने हुई और सेफ्टी इशू भी थानी लेलो अगरी तो करती है, सेट इस बहुत जदी है, क्योंकि कल रात में बारिश वी है, यह हमारा नमूना, इसे नीचे उतरने की बहुत जल्दी है, तर मैं सोच जोगी इसको आगे उतारूँ क्योंकि कोई फायदा नहीं है, तो यहाप पर गंड़ की कारेगा, फिर बैट भी गंड़ गलता है, अब इस वाले जो व्लॉग को हम यहीं पर एंड कर रहे हैं, क्योंकि अब जो यह जिते भी यह व्लॉग सीरीज आएगी इस पर जो आएगा, वो इस साफसा आएगा कि हम अगर नहीं जगे पे हैं, तो नहीं व्लॉग स्टार्ट होगा, अब यहाँ से निकलते हैं, शे बचने वाले हैं, और मैं सोच तो साड़े शे क्योंकि बारिश का ही मौसम है वैसे तो अब हम तो तब भी गाडी में हैं, अगर कोई दिक्कत होगी तो हम तो आगे निकल सकत है, अब बस आप हमारे ना अगले व्लॉग का वेट करिए, क्योंकि उसमें आपको मिनी गवा पठान को दिखेगा, जहां से आक्चुली में सीरीज शुरू हो रही है, तब तक के लिए, बाई-बाई, गुड़ बाई, आजो, आजो बाई,